हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो डिवाइसेस के ऑफिशियल ऑफिशियल वैसे क्या ही बोलूँ मैं, ऑफिशियली बात करेंगे। वैसे आज हम बात करेंगे अगर आप लोग कैमरा यूज़ कर रहे हैं तो उसका एफपीएस आप लोग किस टाइप से मेंटेन करेंगे या फिर इंक्रीज़ करेंगे, किस टाइप से डिक्रीज़ करेंगे। और सारा जो मैं आप लोगों को सेटअप बताने वाला हूँ वो पूरा का पूरा जो सेटअप रहता है भाई डिफ़ॉल्ट का ही रहेगा। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो देखिए कैमरा का एफपीएस डिक्रीज इंक्रीज करने के लिए देखिए कैमरा ओपन करें, इसकी सिंपली सेटिंग में आप लोग क्लिक कर देना है। एकदम बॉटम में आप लोगों को देखने को मिलेगा भाई वीडियो रेजोल्यूशन, यहाँ पे देखते टेन एटी पी, देखते हैं मेरे फ़ोन में टेन एटी पी दिया है, सेवन ट्वेंटी पी, जैसे सेवन ट्वेंटी पी रखूँगा तो सेवन ट्वेंटी पी भी थर्टी एफ पी एस हो रहा है, टेन एटी पी भी थर्टी एफ पी एस। मतलब मैं तो वैसे रेजोल्यूशन ही चेंज कर पाऊँगा, बाकी एफ पी एस जो रहेगा वो डिफ़ॉल्ट का जो है वही देखने को मिल रहा है मुझे। तो देखिए जैसे कि मैं अभी फ़ोन जो यूज़ कर रहा हूँ वो एक तरीके से मिड रेंज फ़ोन है ओप्पो का, तो मैक्सिमम फ़ोनों में आप लोग को थर्टी एफ पी एस तो देखने को मिल ही जाएगा, रेजोल्यूशन टेन एटी पी देखने को मिल रहा है। तो अगर आप लोग थोड़े और महंगे फ़ोन या फिर ऐसे फ़ोन यूज़ कर रहे हो ओप्पो एकदम फ्लैगशिप लेवल के, फाइंड सीरीज़ के, रेनो सीरीज़ के, तो उसमें आप लोगों को sixty one twenty F P S तक भी देखने को मिल सकता है। और मेरा बताने का इस वीडियो में एक ही मकसद था गाइस कि आप लोग किस टाइप से एफ पी एस की सेटिंग तक जा पाएंगे और अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर पाएंगे। क्योंकि काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं भाई, फ़ोटोज़ क्लिक करेंगे, वीडियोस, म्यूज़िक म्यूज़िक नहीं क्लिक करते, फ़ोटोज़, वीडियोस और सेल्फीज़ वगैरह क्लिक करते हैं, बट ये जो सेटअप रहता है ये मिस कर देते हैं, मिस कर देते हैं ना, तो आप लोग इस टाइप से एफ पी एस को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं अपने हिसाब से। वैसे मेरे फ़ोन में तो डिफ़ॉल्ट में जो एफ पी एस है वो चेंज नहीं कर सकता, बट हाँ आप लोग के फ़ोन में होगा तो काफ़ी अच्छी बात है। और आप लोग कौन से फ़ोन यूज़ करते हैं, मॉडल कौन सा यूज़ करते हैं, ये सब कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा, अच्छा लगता है गाइस। ओके, तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.